हेलो दोस्तों, नमस्कार, आपका हमारे यूट्यूब चैनल पर स्वागत है। आइए देखते हैं Important Books. तो चलिए शुरू करते हैं। इंडिया डिवाइडेड नामक पुस्तक के लेखक हैं विक्रम सेठ, मोरारजी देसाई, इंदिरा गांधी या डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। तो इंडिया डिवाइडेड नामक पुस्तक के लेखक डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जी हैं। ऑप्शन डी आपका राइट आंसर हो जाएगा। निम्न में से कौन सी कृति रविंद्रनाथ द्वारा रचित है? गीतांजलि, चित्रा, पोस्ट ऑफिस या ये सभी? तो गीतांजलि, चित्रा, पोस्ट ऑफिस ये सभी रविंद्रनाथ द्वारा रचित हैं। ऑप्शन डी आपका राइट आंसर हो जाएगा। भारतीय मुद्रा के लिए प्रतीक चिन्ह कब चुना गया? 2012, 2010, 2017 या फिर 2015? तो भारतीय मुद्रा के लिए प्रतीक चिन्ह 2010 में चुना गया। ऑप्शन बी आपका राइट आंसर हो जाएगा। यह किसने चुना था? तो यह डी डी उदय कुमार ने चुना था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। पृथ्वीराज विजय किस भाषा की कृति है? संस्कृत, प्राकृत, राजस्थानी या फिर पाली? तो पृथ्वीराज विजय संस्कृत भाषा की कृति है। ऑप्शन ए आपका राइट आंसर हो जाएगा। पृथ्वीराज विजय का लेखक कौन है? चंदबरदाई, पृथ्वीराज चौहान, जयानक या फिर नयन चंद सूरी। तो पृथ्वीराज विजय का लेखक जयानक है। ऑप्शन सी आपका राइट आंसर हो जाएगा। पुस्तक सुंदर विलास किसकी रचना है? संत पीपा जी, संत सुंदर दास जी या फिर संत दादू जी या मीराबाई? तो सुंदर विलास संत सुंदर दास जी की रचना है। ऑप्शन बी आपका राइट आंसर हो जाएगा। संगीत ग्रंथ सतसई के लेखक कौन है? श्यामल दास, बिहारी, कृपाराम या पंडित भाव भट्ट? तो संगीत ग्रंथ सतसई के लेखक बिहारी जी हैं। ऑप्शन बी आपका राइट आंसर हो जाएगा। बीसलदेव रासो के रचनाकार हैं चंदबरदाई, ईसरदास, नरपति नाला या सारंगधर। तो बीसल देव रासो की रचना नरपत नाला ने की है। ऑप्शन सी आपका राइट आंसर हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन से कवि भक्ति रचना से संबंधित नहीं है? अमृतलाल, केसरी सिंह बारहट, प्रताप कुंवर बाई या गणेशपुरी? तो केसरी सिंह बारहट कवि भक्ति रचना से संबंधित नहीं है। ऑप्शन बी आपका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। खुमान रासो के रचयिता कौन थे? दलपत विजय, विट्ठल दास, चंदवरदाई या फिर हरिसेन? तो खुमान रासो के रचयिता दलपत विजय थे। ऑप्शन ए आपका राइट आंसर हो जाएगा। प्रबंध कोश के रचयिता कौन है?
शिल्पी मंडल, बांकी दास, मोहन राज या राजशेखर। तो प्रबंध कोश के रचयिता राजशेखर हैं। ऑप्शन डी आपका राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं। वीर सतसई के लेखक हैं कन्हैयालाल सेठिया, सूर्यमल्ल मिश्रण, बाकी दास या चंदबरदाई। तो वीर सतसई के लेखक सूर्यमल्ल मिश्रण है। ऑप्शन बी आपका राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं। ढोला मारू रा दूहा के रचयिता कौन है? कवि कल्लोल, मुहणोत नरसी, बाकी दास या सारंगधर। तो ढोला मारू रा दूहा के रचयिता कवि कल्लोल हैं। ऑप्शन ए आपका राइट आंसर हो जाएगा। राग कल्पद्रुम की रचयिता हैं राधा कृष्ण, कृष्णानंद व्यास, राणा हमीर या महाराणा कुंभा। तो राग कल्पद्रुम की रचयिता कृष्णानंद व्यास जी हैं। ऑप्शन बी आपका राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं। राजस्थान की मूल भाषा है मारवाड़ी, राजस्थानी, मालवी या फिर ब्रज। तो राजस्थान की मूल भाषा मारवाड़ी है। ऑप्शन ए आपका राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं। राग कल्पद्रुम के रचयिता हैं राधा कृष्ण, महाराणा प्रताप, राणा हमीर या कृष्णनंद व्यास। तो राग कल्पद्रुम के रचयिता कृष्णनंद व्यास हैं। ऑप्शन डी आपका राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं। संगीत सार के लेखक हैं राणा कुंभा, महाकवि पद्माकर, सवाई प्रताप सिंह या राजकवि राजभट्ट। तो संगीत सार के लेखक सवाई प्रताप सिंह हैं। ऑप्शन सी आपका राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं। निम्नलिखित में से कौन सी पुस्तक अमर्त्य सेन द्वारा नहीं लिखी गई है? ऑप्शन है collective choice and social welfare, on economic inequality, poverty and famines या माइक्रो इकोनॉमिक्स। तो माइक्रो इकोनॉमिक्स जो पुस्तक है वह अमर्त्य सेन द्वारा नहीं लिखी गई है। ऑप्शन डी आपका राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं। टू द पॉइंट नामक पुस्तक के लेखक हैं Vivian Richard, Herschelle Gibbs, Gavaskar या रवि शास्त्री। तो टू द पॉइंट नामक पुस्तक के लेखक जो हैं वह हर्षल गिब्स जी हैं। ऑप्शन बी आपका राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं।
1733 ईस्वी में जिज मुहम्मद शाही पुस्तक जो नक्षत्रों संबंधी ज्ञान से संबंधित है के लेखक हैं जोधपुर के जसवंत सिंह, आमेर के राजा भारमल, जयपुर के सवाई जयसिंह या उदयपुर के महाराणा उदय सिंह। तो 1733 ईस्वी में जिज मुहम्मद शाही पुस्तक जो नक्षत्रों से संबंधित है उसके लेखक जयपुर के सवाई जयसिंह जी हैं। ऑप्शन सी आपका राइट आंसर हो जाएगा। कादम्बरी के लेखक कौन हैं? जयशंकर प्रसाद, कालिदास, बाणभट्ट या इनमें से कोई नहीं। तो कादम्बरी के लेखक जो हैं वह बाणभट्ट जी हैं। ऑप्शन सी आपका राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं। अर्की की गोरख विजय नामक पुस्तक के लेखक हैं U S Parmar, G F Honda, R S Sharma या उधम सिंह। तो अर्की की गोरख विजय नामक पुस्तक के लेखक यू एस परमार है। ऑप्शन ए आपका राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं। ब्रोकन विंग किसने लिखा है? Dominic Lapierre, Ayub Khan, Charles Dickens या सरोजनी नायडू। तो ब्रोकन विंग सरोजनी नायडू ने लिखा है। ऑप्शन डी आपका राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं। निशीथ किस भाषा में लिखी गई पुस्तक है? तो निशीथ एक पुस्तक है, वह कौन सी भाषा में लिखी गई है? ऑप्शन है मराठी, गुजराती, हिंदी या फिर बंगला। तो निशीथ जो पुस्तक है वह गुजराती भाषा में लिखी गई है। ऑप्शन बी आपका राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं। द्वीप शिखा किसने लिखा है? ऑप्शन है श्रीमती इंदिरा गांधी ने, शेक्सपियर ने, भगवती चरण वर्मा ने या महादेवी वर्मा ने। तो द्वीप शिखा महादेवी वर्मा ने लिखा है। ऑप्शन डी आपका राइट आंसर हो जाएगा। विनय पत्रिका किसकी प्रसिद्ध पुस्तक है? कबीर दास की, तुलसीदास की, कालिदास की या इनमें से कोई नहीं। तो विनय पत्रिका तुलसीदास की प्रसिद्ध पुस्तक है। ऑप्शन बी आपका राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं। मेघदूत किसकी रचना है? हरिश्चंद्र की, कालिदास की, भारतेंदु हरिश्चंद्र की या मैथिली शरण गुप्त की। तो मेघदूत कालिदास की रचना है। ऑप्शन बी आपका राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं। महाभाष्य किसकी कृति है? उलूक, कपिल, पतंजलि या गौतम। तो महाभाष्य पतंजलि की कृति है। ऑप्शन सी आपका राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं। नाट्य शास्त्र के लेखक कौन है? भरत मुनि, जयशंकर प्रसाद, मुंशी प्रेमचंद, बाणभट्ट। तो नाट्य शास्त्र के लेखक भरत मुनि है। ऑप्शन ए आपका राइट आंसर है।
मुंशी प्रेमचंद की गबन है, उपन्यास जो है गबन है। मेघदूत किसकी रचना है? भावभूति, हर्षवर्धन, मैथिली शरणगुप्त या फिर कालिदास। तो मेघदूत कालिदास की रचना है। ऑप्शन डी आपका राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं। शाहनामा के रचनाकार कौन है? अमीर खुसरो, अबुल फजल, फिरदौसी या इनमें से कोई नहीं। तो शाहनामा के रचनाकार फिरदौसी हैं। ऑप्शन सी आपका राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं। पृथ्वीराज रासो किसने लिखा था? बाणभट्ट, जयदेव, भवभूति या फिर चंदबरदाई। तो पृथ्वीराज रासो चंदबरदाई ने लिखा था। ऑप्शन डी आपका राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं। गुलामगिरी का लेखक कौन था? महात्मा गांधी, ज्योतिबा फूले, अंबेडकर या पेरियार। तो गुलामगिरी पुस्तक के लेखक ज्योतिबा फूले थे। ऑप्शन बी आपका राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं। निशीथ के लेखक कौन है? उमाशंकर जोशी, भर्तृहरि, भरत मुनि, इनमें से कोई नहीं। तो निशीथ के लेखक उमाशंकर जोशी हैं। यह पुस्तक गुजराती भाषा में लिखी हुई है। अगला प्रश्न देखते हैं। स्मॉल इज ब्यूटीफुल के लेखक हैं अर्नेस्ट सुमेसर, सुनील गावस्कर, हेमिंग्वे या इनमें से कोई नहीं। तो स्मॉल इज ब्यूटीफुल के लेखक अर्नेस्ट सुमेसर जी हैं। ऑप्शन ए आपका राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं। कवितावली के लेखक कौन हैं? ऑप्शन है तुलसीदास, तुलसीदास, कबीरदास या इनमें से कोई नहीं। तो कवितावली के लेखक तुलसीदास जी हैं। ऑप्शन बी आपका राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं। महाभाष्य किसकी कृति है? उलूक की, पतंजलि की, कपिल की या फिर गौतम की। तो महाभाष्य पतंजलि की कृति है। ऑप्शन बी आपका राइट आंसर हो जाएगा। द बाइबल के लेखक कौन हैं? विक्रम सेठ, कार्ल मार्क्स, याज्ञवल्क्य, मुल्कराज आनंद। तो द बाइबल के लेखक मुल्कराज आनंद जी हैं। ऑप्शन डी आपका राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं। भारतीय मूल का कौन लेखक अंधा भी है? यमुना प्रसाद शास्त्री, सलमान रुश्दी, वेद मेहता, आर के नारायण या मुल्कराज आनंद। तो भारतीय मूल का लेखक जो अंधा है वह मुल्कराज आनंद है। ऑप्शन डी आपका राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं। प्रसिद्ध भौगोलिक ग्रंथ किताबुल हिंद के लेखक कौन है? अल इदरीसी, अल मसूदी, अल याकूबी या अल बरूनी। तो प्रसिद्ध भौगोलिक ग्रंथ किताबुल हिंद के लेखक अल बरूनी है। ऑप्शन डी आपका राइट आंसर हो जाएगा। तो thanks for watching my video. अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ इसे लाइक शेयर कमेंट जरूर करें और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। Thank you.